Hello everyone and welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में मैं आपको बिल्कुल स्टार्टिंग से स्टेप बाय स्टेप बताने वाली हूँ कि आप Ola cab book कैसे कर सकते हैं। अगर आप घर पर हैं, ऑफिस में हैं या कहीं पर भी हैं और आपको किसी दूसरी लोकेशन पे जाना है, जैसे कि market, restaurant, bus stop, railway station, आप बहुत ईजिली अपने लिए या अपने फ्रेंड्स या फैमिली मेम्बर के लिए Ola cab book कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप प्ले स्टोर या इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक दिया है, उस पर क्लिक करके Ola app को डाउनलोड करके अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लेंगे। Ola app को डाउनलोड करने के बाद ऐप को ओपन करेंगे। आपके सामने ये स्क्रीन आ जाएगी। यहाँ आप कंटिन्यू विद फ़ोन नंबर पर क्लिक करके अपना मोबाइल नंबर एंटर करेंगे, जिस पर आपको ओटीपी आता है, और नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। अब आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा जो कि यहाँ ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लेगा। आपके सामने एक पॉपअप मैसेज शो होगा। यहाँ आप परमिशंस को अलाउ करेंगे। यहाँ आप अपने लोकेशन को एक्सेस करने का परमिशंस अलाउ करेंगे। यहाँ आप वाइल यूजिंग द ऐप को सिलेक्ट करेंगे। अगेन यहाँ आप फ़ोन कॉल के लिए परमिशंस भी अलाउ करेंगे। आपका Ola अकाउंट क्रिएट हो चुका है। अब जब भी आप Ola app ओपन करेंगे आपको ये इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ आपकी करंट लोकेशन यानी जहाँ आप अभी हैं वहाँ का लोकेशन यहाँ ब्लू कलर डॉट से आपको शो होगा। अब यहाँ से आप अपने लिए Ola cab book कर सकते हैं। सबसे पहले यहाँ आप अपना पिकअप लोकेशन एंटर करेंगे, यानी कहाँ से आप Ola cab में बैठेंगे। उसके लिए आप योर करंट लोकेशन पर क्लिक करेंगे, लेकिन यहाँ आप देखेंगे कि ऑटोमेटिकली यहाँ आपका प्रेजेंट लोकेशन शो होगा। नीचे आपको एक और ऑप्शन देखने को मिलेगा, लोकेट ऑन मैप। यहाँ से आप मैप को जूम करके और मूव करके अपनी एग्जैक्ट लोकेशन सिलेक्ट कर सकते हैं और कंफर्म लोकेशन पर क्लिक कर देंगे। अब यहाँ आपका पिकअप लोकेशन सिलेक्ट हो गया है। अब आप सर्च डेस्टिनेशन पर क्लिक करके जहाँ आपको जाना है वहाँ का लोकेशन एंटर करेंगे और यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। अब यहाँ से आप किस तरह का कैब बुक करना चाहते हैं यहाँ से सिलेक्ट करेंगे, जैसे कि book any, prime sedan, prime SUV, mini, auto, hourly rental, और सबके सामने उसका प्राइस मेंशन है यानी लिखा हुआ है। नीचे यहाँ कैश का ऑप्शन शो हो रहा है, इस पर क्लिक करके आप किस तरह से पेमेंट करना चाहते हैं यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। मैंने पे थ्रू यूपीआई ऐप को सिलेक्ट किया है। यहाँ तीन ऑप्शंस आपको दिखाई दे रहे हैं, आप कोई भी ऑनलाइन यूपीआई ऐप के थ्रू पेमेंट कर सकते हैं। मैंने यहाँ गूगल पे को सिलेक्ट किया है। कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे।
यहाँ हम मिनी कार सिलेक्ट करेंगे और बुक मिनी पर क्लिक कर देंगे। अब आपके आसपास जितनी भी मिनी कार हैं उनको सर्च करेगा और जो भी Ola कार आपके लोकेशन के सबसे पास होगी वो आपके लिए बुक हो जाएगी। यहाँ आपको कार का नंबर शो होगा, यहाँ आपके ड्राइवर का नाम और ड्राइवर की फ़ोटो देख सकते हैं आप। यहाँ टाइम शो हो रहा है, तीन मिनट में ड्राइवर आपके पिकअप लोकेशन पर पहुँच जाएगा। यहाँ आपको ग्रीन टिक शो होगा, यानी Ola car आपके लोकेशन पर आ गई है। अब ड्राइवर आपसे ओटीपी या पिन मांगेगा। यहाँ आप ओटीपी देख सकते हैं। आप ये ओटीपी ड्राइवर को बताएंगे और आपकी राइड बुक हो जाएगी। यहाँ आपको शो भी होगा। यहाँ मैप में आपको ड्रॉप ऑफ टाइम शो हो रहा है, यानी आप कितने बजे अपने डेस्टिनेशन लोकेशन पर पहुँचेंगे। अपनी लोकेशन पर पहुँचने के बाद एक पॉपअप मैसेज शो होगा कि आपको कितने रुपीस का पेमेंट करना है। आप कैश या ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं। एक बात और, Ola या उबर के प्राइजेस कम या ज़्यादा होते रहते हैं। सो जब भी आप Ola या उबर बुक करें तो दो से तीन मिनट पहले दोनों ही ऐप्स यानी Ola और उबर में प्राइजेस चेक कर लें। अगर आप उबर कैब बुक करना चाहते हैं तो वीडियो के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है, वहां से आप चेकआउट कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिए। Thank you for watching this video.